हाई गाईज वर्कम बैक टू माई चानल नहीं होप कि आप लोग बहुत बढ़िया तो आज मैं आप सब के लिए लेकिया हूँ विंडर्स फेशिल फेशिल इस फेशिल से आपके जो फेश है बहुत ही जादा ग्लोइंग हो जाएंगे और उसकी साथ ही आपकी फेश ब्राइ नहीं किये तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को और पे कर दीजिगा ताकि मेरे जो भी नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप लोगों के पास जाके पहुँचे तो लेट स्टार्ट वीडियो तो फेस्ट आपर हम लोग इस फे अबलेबल नहीं है तो आप राइस को ग्राइंडर में पीस करके भी इसको बना सकते हैं और मार्केट में एजीली मिल जाता है तो मैं पहले यहां पे राइस फ्लो ले रही हूँ और उसके साथ मैं जो दे रही हूं वह है टमाटर का पर्प यानि कि मैं आधा तमाटर को हैं तो इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके मैं अपने पूरे फेस में अपलाई कर रही हूं और इसको सर्कुलर मोशन में अपने फेस में वाइप करूंगी तो हम लोग ने जो यहां पे राइस फ्लो लिया है उसमें प्रेजन रहते हैं लिनोलिक एसीट और यह वाइटमिन सी जो आपके स्किन टोन को निखाता है उसके साथ ही आपके पोर्स को क्लीन आउट करता है और उसके बाद मैंने या पे जो लिया है वह हनी तो हनी आपके फेस को मॉस्टराइज करेगा उसके साथ ही आपके स्किन में जो भी डाग है उसको भी रेडियूस करता तो यह हम लोग का हो गया scrubbing आप लोग आपके face को अच्छी से wipe out कर ली जाए और उसके बाद हम लोग जो करेंगे वो है हम लोग का massaging gel क्योंकि facial में massaging gel is very important तो उसके लिए मैं जो first ingredients ले ले रही हूँ वो है हम लोग का aloe vera gel तो मैं आपे aloe vera gel ले ले रही हूँ और उसके साथ जो आधा टमाटर हम लोग काटी तो उसी का pulp मैं इसमें डाल दूगे और उसके साथ मैं जो दूँगी वो है glycerine इन तीनों चीजों को अच्छे से mix करके आपको आपके face में इसको 10-15 minutes के लिए अच्छे से massage करना है क्योंक क्योंकि इसको massage करती है आपके face बहुत ही जादा glowing दिखने लगे और इसमें जो present है aloe vera gel वो आपके face को बहुत ही अच्छा soothing effect देगा क्योंकि इसमें भी प्रेजन रहता है antioxidant तो आपके skin tone को निखारेगा आपके skin में जो dark spot है उसे भी reduce करेगा और उसके साथ है इसमें जो म अच्छे से निखार देगा तो यह चीजों को अच्छे से आप लोग आपके पूरे face में मिक्स करके लगाए और massage कीजिए 10-15 minutes के लिए उसके बाद कोई भी गीला कपरा लेके अपने face को wipe कर लीजे और उसके बाद हम लोग जो last ingredients करेंगे वो है हम लोग का face pack तो face pack बनाने के लिए हम लोग ले रेंगे coffee कोफी के साथ में या पे दे दोंगे honey और इसके साथ दोंगे turmeric तो यह तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करके आप अपने face पे apply कर लीजे और इसको 10-15 minutes के लिए रख करता है आपके skin में जो tanning पढ़ गया उसे हटाता है और उसके साथ है अगर आपके dark circle के problem है तो under eye में भी बहुत अच्छा काम करता है और उसके साथ मैनिया पे जो डाला है वो है honey honey आपके skin को moisturize करेगा आपके इस winter में skin को बिलकुल भी dry पढ़ने नहीं देगा और इसके सा लगा कि आप 15 निट के लिए उसके बाद wipe out कर लीजिए आप देख सकते हैं मैं जब wipe out करी हूं मेरे skin में कितना अच्छा सा glow आ रहा है तो आप लोग भी ऐसा ही glow चाते है तो इस पूरे facial को आप जरूर ट्राइक करें और उसकी साथ जो लोग के skin बहुत साथे dry है वो लोग सिरम को यूज कर सकते इसका भी मैंने अल्रीडी वीडियो डाल दिया तो इस विंटर में अगर सिफ आप लोग के ही चीज करते हैं तो आपके skin आप खुदी ने परचान पाएंगे इतना अच्छा glowing soft हो जाएगा और आप लोग के जो भी skin related issue हो भी बहुत हत तक कम हो जाएं सु मिलते हैं नेक्स वीडियो पितबते के लिए बी सेफ और बी ग्लाम्रस बबाइए